Jeevan Jallosh में आपका स्वागत है। बिना दवा खाए दमा ठीक करने का सही तरीका आज मैं बताने वाला हूँ। आपको सुनने में अजीब सा लगेगा, लेकिन ये सच है। दोस्तों, दमा बीमारी के बारे में आपने बहुत सारे वीडियो देखे होंगे, लेकिन मैं आज कुछ अलग बताने वाला हूँ, इसलिए ये वीडियो आप अंत तक देखें। दमा आदमी का बुरा हाल कर देता है, खास खास कर सीने में दर्द होने लगता है। दिन तो निकल जाता है लेकिन रात को चैन नहीं आता। लेट के सोए तो ज़्यादा खांसी आती है, सांस लेने में ज़्यादा तकलीफ होती है, बैठकर रात निकालनी पड़ती है, ज़िंदगी रुक सी जाती है। दवा का पावर जब तक रहता तब तक ठीक लगता, आदमी मायूस हो जाता है। लेकिन दोस्तों, आप मायूस ना होवे, दमा ठीक हो सकता है, वो भी बिना दवा खाए। अगर आपको ठीक होना है तो पहले अपनी सोच बदलो, पॉजिटिव थिंकिंग रखो। हाँ, मुझे ठीक होना ही है, मैं भगवान की दी हुई ज़िंदगी खास खास कर नहीं बिताऊंगा, मैं Jeevan Jallosh के साथ जीऊंगा। सबसे पहले मैं आपको युवराज सिंह का एग्जाम्पल देता हूँ। आप सभी जानते हो कि युवराज सिंह कैंसर के बीमारी से पीड़ित था। अपनी विल पावर और कड़ी मेहनत से आज वो पूरी तरह ठीक हो गया है और मैदान में चौके छक्के जड़ा रहा है। आपको भी युवराज सिंह बनना है और जीवन में चौके छक्के जड़ाने हैं। दोस्तों, इस जीवन के सफ़र में मैं आपके साथ हूँ। चलिए थोड़ा सा दमा बीमारी के बारे में जानते हैं। आप जो फेफड़ों की तस्वीर देख रहे हो, उसमें फेफड़ों के अंदर छोटे पौधे की जड़े की तरह कुछ दिख रहा है। साथ में जो तस्वीर है उसमें सांस नली को छोटे बॉल की तरह गुब्बारे लगे दिखाई दे रहे हैं। जब आप सांस अंदर लेते हो तो गुब्बारे फूल जाते हैं, सांस छोड़ने के बाद गुब्बारे सिकुड़ जाते हैं। यह प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है। इससे आपकी बॉडी का ऑक्सीजन लेवल बना रहता है। आप पहली तस्वीर में नॉर्मल सांस नली देख रहे हो, साथ में लगी तस्वीर में अस्थमे के बाद की सांस नली देख रहे हो। अस्थमे की वजह से सांस नली सिकुड़ जाती है, उसमें कफ जम जाता है, जिसे सांस नॉर्मल तरीके से लेने में दिक्कत आती है। मरीज को खांसी आती है, कफ बाहर निकलने के बाद उससे थोड़ा ठीक लगने लगता है। चलिए पहले घर से शुरुआत करते हैं।
आपका बिस्तर साफ सुथरा रखें। रजाई, कंबल या चद्दर आप जो ओढ़ के सोते हो उसमें धूल बैठ जाती है और बैक्टीरिया क्रिएट हो जाते हैं जो आंखों से दिखाई नहीं देते। धूल, बैक्टीरिया सांस द्वारा फेफड़ों में जाने से इन्फ्लेक्शन पैदा हो जाता है और सांस नली सिकुड़ जाती है, सांस लेने में दिक्कत होती है। हर 10-15 दिन के बाद कंबल या चद्दर की धूल साफ कर ले और कड़ी धूप में सूखने को डाले, जिससे बैक्टीरिया मर जाएंगे। घर में किसी भी प्रकार का धुआं होने ना दें। अगरबत्ती या धूप ना जलाए। रसोई बनाते वक्त जो धुआं उत्पन्न होता है उससे सांस लेने में दिक्कत होती है। घर के खिड़कियां, दरवाज़ा तुरंत खोल दे। आपको अगर सिगरेट की लत है तो उसे तुरंत छोड़ दे। आप अगर ट्रेन या बस में विंडो सीट पर बैठकर सफ़र कर रहे हो तो मास्क लगा लीजिए या पॉकेट रुमाल नाक पर बांध ले ताकि सीधी हवा आपके फेफड़ों में ना जाए। आपको खान पान सही रखना है। सुबह नाश्ते में अगर आप बेकरी प्रोडक्ट खाते हो, बाहर दोस्तों के साथ बर्गर, पिज्ज़ा, ऑयली खट्टी चीज़ें खाते हो तो उससे आपका पेट खराब होगा और कफ ज़्यादा मात्रा में बनने लगेगा और सांस नली में जम जाएगा। आपको सांस लेने में ज़्यादा दिक्कत होगी। आप नाश्ते में फल या गाजर जैसी चीज़ों का इस्तेमाल करें। हरी सब्जियां ज़्यादा से ज़्यादा खाएं। रात को सोते समय हल्की चीज़ें खाएं। सही खान पान रखने से आपकी अस्थमे की तकलीफ बहुत कम हो जाएगी। अभी दवा के बारे में बात करते हैं। आपको डॉक्टरों ने टैबलेट या इनहेलर, जिसे पंप भी कहा जाता है, या रोटोहेलर यूज़ करने को दिया होगा। इसमें से आपको टैबलेट यूज़ नहीं करना, क्योंकि टैबलेट सीधे आपके पेट में जाती है और दवा खून में मिलने के बाद देरी से उसका असर दिखने लगता है और टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट्स भी ज़्यादा होते हैं। इनहेलर या रोटोहेलर मुंह में डालकर दवा अंदर खींचने से सीधे फेफड़े में जाती है और दवा का असर तुरंत दिखने लगता है। इनहेलर या रोटोहेलर के इस्तेमाल के बाद आपको पानी से, देहाती लोग जिस तरह मुंह ऊपर करके कुल्ला करते हैं उसी तरह पानी से तीन चार बार कुल्ला करना है, जिससे मुंह के अंदर बची दवा पेट में ना जाए, दवा के साइड इफ़ेक्ट से बचा जा सकता है। अभी मेन पॉइंट पे आते हैं।
आप जो भी दवा ले रहे हो उससे क्या होता है, सुकड़ी हुई सांस नली थोड़ी फूल जाती है, कफ बाहर निकलने में मदद मिलती है। दवा का रोजाना बार बार सेवन करने से शरीर पर दवा का असर नहीं होता, उसकी मात्रा बढ़ानी पड़ती है और दवा के साइड इफेक्ट होने लगते हैं। दोस्तों, दवा के इस जाल से आपको निकलना है और नॉर्मल Jeevan Jallosh के साथ बिताना है। एक दिन या एक महीने में आपकी सारी दवा छूट जाएगी, आपका दमा एकदम से कम हो जाएगा, इसका मैं दावा नहीं करता। लेकिन अगर आप मेरे बताए रास्ते पर चलेंगे और रोजाना थोड़ा समय देंगे तो asthma ठीक होने में कोई मुश्किल नहीं आएगी। Asthma के मरीज के साथ अक्सर होता क्या है, थोड़ा चल फिरने के बाद उसे सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, तो वो कम से कम चलता है, शरीर का मूवमेंट कम से कम करता है। उससे क्या होता है कि उसकी सांस की गति कम होती है, तो फेफड़ों को व्यायाम नहीं मिलता, सांस नली और सिकुड़ने लगती है, कफ ज़्यादा जमा होने लगता है, सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, रोजाना अस्थमे का अटैक आने लगता है, रात को चैन से सो नहीं पाता। अभी आपको समझना है कि सांस नली को नॉर्मल कैसे करना है, फेफड़ों में बैठा कफ बाहर कैसे निकालना है। लोग बहुत सारे योगा, व्यायाम या प्राणायाम करने को कहते हैं, इन सभी से लाभ अवश्य होगा, लेकिन जनरली होता क्या है, कौन हाथ पांव हिलाएगा, आगे झुको, पीछे झुको, दाएं झुको, बाएं झुको, पैर ऊपर करो, नीचे करो, सांस अंदर बाहर करो, ये सभी करना लोग पसंद नहीं करते। अगर पहले से करते तो asthma की नौबत ही नहीं आती। दूसरी बात, थोड़ा भी नीचे ऊपर किया तो सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, वो अलग। चलिए दोस्तों, आपका काम थोड़ा आसान कर देता हूँ। आपको रोज़ थोड़ा समय देना पड़ेगा। सुबह आपको टॉयलेट हो आना है, इनहेलर या रोटोहेलर और पानी की बोतल साथ में लेना है और मॉर्निंग वॉक के लिए निकलना है। कुछ दिन तक कोई फैमिली मेंबर साथ रखना है, क्योंकि अगर आपको कोई तकलीफ होती है तो वो आपको संभाल लेंगे। और एकदम धीरे-धीरे चलना है। कुछ कदम चलने के बाद आपको सांस लेने में दिक्कत होने लगेगी। आप तुरंत इनहेलर या रोटोहेलर से दवा फेफड़ों में खींच ले, आपको नॉर्मल लगने लगेगा। अभी रोजाना आपको मॉर्निंग वॉक के लिए निकलना है, धीरे-धीरे चलते जाना है। सांस लेने में जब भी तकलीफ होगी इनहेलर या रोटोहेलर का यूज़ करना है और चलते रहना है। धीरे-धीरे आपका चलने का स्टेमिना बढ़ता जाएगा। पहले आपको पाँच मिनट के बाद सांस लेने में दिक्कत होती होगी, अब दस मिनट बाद, पंद्रह मिनट बाद होगी। जितना आपके पास समय रहेगा उतना आप चलने की सीमा बढ़ाते जाइएगा।
कुछ महीनों तक सांस लेने में तकलीफ हुई तो आप इनहेलर या रोटोहेलर का यूज़ करने के बाद आगे चलिएगा नहीं, रुक जाना है। जब आपको लगने लगेगा कि इनहेलर या रोटोहेलर इस्तेमाल करने के बाद भी आप चल सकते हैं तो आगे चलते जाना है और चलने का स्पीड भी धीरे धीरे बढ़ाना है। अभी होगा क्या, आपकी सांस नली धीरे धीरे फूलती जाएगी और उसमें जमा कफ आसानी से बाहर आएगा। आपको रात में asthma का अटैक आना कम हो जाएगा, आप शांति से सो पाएंगे। कुछ महीनों के बाद आपको मॉर्निंग वॉक के दौरान चलते समय सांस लेने में प्रॉब्लम नहीं होगा। कभी कभार ही आपको सांस लेने में प्रॉब्लम होगी और आपको इनहेलर या रोटोहेलर का भी कभी कभार ही यूज़ करना पड़ेगा। दोस्तों, अभी थोड़ा अलग करते हैं। आपको अगर कॉन्फिडेंस आ गया कि आप काफ़ी हद तक नॉर्मल हो चुके हो तो आपको थोड़ा एकदम धीरे धीरे दौड़ना है, मतलब रनिंग करना है। जब भी सांस लेने में दिक्कत हो तो इनहेलर या रोटोहेलर का यूज़ करना है। आप तुरंत नॉर्मल सांस लेने लगेंगे, फिर आपको आगे और दौड़ते रहना है। अगर आप निरंतर बिना रुके हर दिन यही तरीका अपनाते हो तो आपको दौड़ने के बाद भी इनहेलर या रोटोहेलर का यूज़ करना नहीं पड़ेगा और आगे कुछ महीनों बाद नॉर्मल हो जाते हो तो साइकिलिंग भी करना चालू कर दें, आपको और भी लाभ होगा। अगर आप स्विमिंग करते हो तो उससे भी काफ़ी लाभ दमा ठीक होने में होगा। आप निरंतर हर दिन मेरे बताए रास्ते पर चलेंगे तो सभी asthma के दवा से और asthma से मुक्ति जरूर पाओगे। लेकिन ध्यान रहे दोस्तों, asthma जिसे दमा भी कहा जाता है, जो आदमी के दम लेने के बाद ही उसके साथ जाता है। दमा पूरी तरह से कभी ठीक नहीं होता। आप मेरे बताए रास्ते से हट गए तो दोबारा आपके साथ वही होने वाला है। फिर से खांसी शुरू, दवा शुरू हो जाएगी। मैंने आपको एक प्रैक्टिकल तरीका बताया, जिसने भी इसको अपनाया वो दमा से ठीक हो गया। अंत में दोस्तों, ठीक रहो, तंदुरुस्त रहो, Jeevan Jallosh के साथ जियो। अगर आपको मेरा video अच्छा लगा तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें।